बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं property locator YouTube channel. आज मैं आपके लिए DHA Phase 6 Lahore में एक घर लेकर आया हूँ जिसे बहुत ही ज़बरदस्त और लग्जीरियस तरीके से मॉडर्न लाइन में तैयार किया गया है। 5 बेडरूम विद बेसमेंट ये हाउस है जिसमें बेसमेंट में इसके स्विमिंग पूल को डिज़ाइन किया गया है। घर का लेआउट बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक सा देखने को मिलेगा और घर में एक ऐसा फीचर है जो आज से पहले I think कि आपने पहले किसी भी घर में नहीं देखा होगा। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से और मॉडर्न आर्किटेक्चरल के साथ घर को डिज़ाइन किया गया है। वीडियो देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि वीडियो के दौरान पूरे घर की डिटेल्स और फिर उसके बाद आपसे प्राइस शेयर कर सकूं। अब बढ़ते हैं घर के ओवरव्यू की जानिब, लेकिन उससे पहले मैं आपको इस घर के बारे में बता देता हूँ कि ये जो प्लॉट है ये कॉर्नर कैटेगरी का प्लॉट है। इसकी जो डायमेंशंस हैं वो 55 बाय 90 है, यानी 55 इसका फ्रंट है और 90 इसकी डेप्थ है। उसी के साथ इसका जो कंस्ट्रक्शन का कवर्ड एरिया है वो 7513 स्क्वायर फीट है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस घर का स्ट्रीट ओवरव्यू। ये आप देख रहे हैं स्ट्रीट ओवरव्यू, ये आप देख लें घर के सामने मेटल रोड को बनाया गया है और ये है इस घर के बाहर का लॉन एरिया। इसकी मैं पहले कॉर्नर साइड आपको विजिट करवा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टोन का यूज़ करके आयत करीमा को लिखा गया है और ये इसकी कॉर्नर साइड है जहाँ पे कम्प्लीटली प्लांटेशन की गई है। यहाँ से मैं आपको एक बार इसका व्यू दिखा देता हूँ। ये है इस घर की कॉर्नर साइड। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ घर के अंदर। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि पूरे घर का जो डिज़ाइन है वो आपके साथ शेयर हो सके, इसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर हो सके। घर का जो अंदर का डिज़ाइन है वो नॉर्मल घरों से काफ़ी ज़्यादा आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। इसका फ्रंट एलिवेशन देखे तो आपको आइडिया हो गया होगा कि आपने नॉर्मली बहुत ही कम घर देखे होंगे जिसको इस तरीके से मॉडर्न लाइन में तैयार किया गया हो। अब चलते हैं घर के अंदर। यहाँ यह है इसका कार रैम्प जहाँ पे आप देख सकते हैं टाइल्स का यूज़ किया गया है। मेन गेट को ब्लैक कलर में पेंट किया गया है यहाँ पर और फुट स्टेप्स पे ग्रेनाइट है। अब जैसे घर में एंटर होते हैं, ये है इस घर का कार पोर्च एरिया जहाँ पे 2 से 3 बड़ी गाड़ियाँ बहुत ईजिली पार्क की जा सकती हैं। और इसका सीलिंग डिज़ाइन देख लें, सामने आप देख सकते हैं प्लांटेशन की गई है, इधर भी प्लांटेशन की गई है कम्प्लीटली। और फर्दर घर में एंटर होकर लेफ्ट साइड पे घर के इनर लॉन एरिया को डिज़ाइन किया गया है। यहाँ से घर की जो है मेन एंट्रेंस स्टार्ट होती है। उससे पहले मैं आपको इसका जो यहाँ से व्यू है बेसमेंट का वो थोड़ा सा दिखा देता हूँ, उसके बाद आगे जाके नीचे से कम्प्लीटली विजिट करवा दूंगा। ये देखें, इधर से आप अपने बेसमेंट का व्यू देख रहे हैं। सामने नीचे बहुत बड़ा हॉल डिज़ाइन किया हुआ है और ये है स्विमिंग पूल, वो भी नीचे से जाके मैं आपको दिखाऊंगा। और ये है वो चीज़ जो कि ऊपर से जाके मैं आपको कम्प्लीटली दिखाऊंगा कि घर में ब्रिज को डिज़ाइन किया हुआ है जहाँ पे आप अपने फर्स्ट फ्लोर के लाउंज एरिया से फ्रंट टेरेस की एक्सेस लेते हैं। तो अब चलते हैं घर के ओवरव्यू की तरफ।
मेन गेट से आप जैसे एंटर होते हैं बिल्कुल सामने यहाँ पे आप देखेंगे फुटस्टेप्स को डिज़ाइन किया गया है। बहुत ही यूनिक और डिफरेंट से ये फीचर घर में आप देख रहे होंगे। इससे पहले जो भी एक कनाल का डिज़ाइन देखा है आपने, ये चीज़ बहुत ही कम देखी होगी। और उसी के साथ साथ यहाँ पे इसका सीलिंग डिज़ाइन देख लें, सेंटर में इसका शैंडिलियर है, जबकि यहाँ लेफ्ट साइड पे ये इस घर का ड्राइंग रूम है। अंदर से जाके मैं आपको दिखाता हूँ। और ये जो सामने आप इसका मेन डोर देख रहे हैं, इसको बनाने के लिए ऐशवुड का यूज़ किया गया है। आप घर में जैसे ही एंटर होंगे सामने वॉल डिज़ाइनिंग आप देखेंगे, पूरी वॉल पे यहाँ पे हाइटेडली मिरर को डिज़ाइन किया गया, उसी के साथ LED lights को लगाया गया है। ये इसकी डबल हाइटेड लॉबी का व्यू देख रहे हैं, सेंटर में शैंडिलियर है। और फर्दर राइट साइड पे आप देखेंगे तो यहाँ से आप अपने बेसमेंट का व्यू देख सकते हैं। जबकि घर में एंटर होके यहाँ पे लेफ्ट होकर ड्राइंग रूम को डिज़ाइन किया गया है। ये इसके डोर का डिज़ाइन है जिसकी जो हाइट है वो 8 फीट रखी गई है। ग्लास और ऐशवुड के कम्बिनेशन से इसको डिज़ाइन किया गया है। ये है इसका ड्राइंग रूम, इसका सीलिंग डिज़ाइन। सेंटर में शैंडिलियर देख सकते हैं, खूबसूरत सा फायर किट को भी डिज़ाइन किया गया है। फ्लोरिंग यहाँ पे कम्प्लीटली वुडन की रखी गई है। और इधर से आप देख सकते हैं बाहर का व्यू, अपने लॉन का भी और घर से बाहर का व्यू भी आप देख सकते हैं। ड्राइंग रूम से बाहर आकर वेरी लेफ्ट पे घर के डाइनिंग एरिया को डिज़ाइन किया गया है। यहाँ पे स्लाइडिंग डोर का यूज़ किया गया है। और ये है इसका डाइनिंग एरिया, काफ़ी स्पेशियस सा। इसका सीलिंग डिज़ाइन भी देख लें, सेंटर में इसका शैंडिलियर है। और यहाँ लेफ्ट साइड पे आप देख रहे हैं वॉल पे कम्प्लीटली मिरर का यूज़ करके इसको डिज़ाइन किया गया है। और उसी के साथ साथ वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए यहाँ पे एल्यूमिनियम के विंडोज़ को भी डिज़ाइन किया गया है। अब चलते हैं घर के फर्दर प्लान की तरफ। डाइनिंग एरिया से बाहर आके ये इसका लॉबी एरिया है, यहाँ पे भी इसका सीलिंग का डिज़ाइन देख लें। फ्लोरिंग जो है, फ्लोरिंग के लिए पूरे घर में केल कंपनी की टाइल्स का यूज़ किया गया है। ये आप देख रहे हैं इसका पाउडर रूम, ऊपर इसका सीलिंग डिज़ाइन, सामने वॉल फिटेड कमोड है वाइट्रा कंपनी का, जबकि यहाँ लेफ्ट साइड पे वैनिटी और उसके ऊपर LED mirror को लगाया गया है। सामने वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए एल्यूमिनियम की विंडोज़ भी हैं और उसी के साथ साथ ऊपर आप देख सकते हैं एग्जास्ट फैन।
पाउडर रूम से बाहर निकलकर लेफ़्ट साइड पे स्टेयर केस है जो कि हमें फर्स्ट फ्लोर और बेसमेंट के एरिया से कनेक्ट कर रही हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाऊंगा इसके ग्राउंड फ्लोर का लाउंज एरिया। ये आप देख रहे हैं इसका डोर, इसकी जो हाइट है वो 10.5 फीट रखी गई है। आप जैसे एंटर होते हैं इस लाउंज में, ये देख रहे हैं इसका सीलिंग का डिज़ाइन, सेंटर में खूबसूरत सा शैंडिलियर, राइट और लेफ़्ट साइड पे एल्यूमिनियम की विंडोज़ को डिज़ाइन किया गया है। और जबकि यहाँ लेफ़्ट साइड पे ये है मीडिया वॉल, उसी के साथ साथ यहाँ पे अगेन प्लांटेशन की गई है जो कि इन्हेंस कर रही है इस लाउंज की लुकिंग को। यहाँ से मैं आपको दिखा रहा हूँ, इधर से भी आप अपने बेसमेंट का व्यू देख सकते हैं। अब चलते हैं फर्दर प्लान की तरफ। इधर लाउंज से बाहर आके यहाँ लेफ़्ट साइड पे किचन है और राइट साइड पे एक बेडरूम है जो कि मास्टर साइज़ में डिज़ाइन किया गया है। पहले मैं आपको इसके किचन का विजिट करवा देता हूँ। किचन में आप जैसे ही एंटर हो गए, यहाँ से भी आप अपने बेसमेंट का नीचे व्यू देख सकते हैं। नीचे फिश पॉन्ड का एरिया बनाया गया है और मैं आपको पहले इसके किचन का कंप्लीट व्यू दिखा देता हूँ। ये आप देख रहे हैं इसका किचन, सेंटर में शैंडिलियर है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कैबिनेट्स को बनाया गया है और ये यहाँ पे सेंटर में स्लैब को डिज़ाइन किया गया है। स्लैब्स को बनाने के लिए यहाँ पे कोरियान का यूज़ किया गया है जिसको बैकलाइट भी बोलते हैं। फर्दर यहाँ लेफ़्ट साइड पे आप देख रहे हैं इसका शॉवर एरिया, सॉरी इसका जो वॉश बेसिन है। और इधर से भी बहुत ही ज़बरदस्त और कमाल का व्यू आपको देखने को मिलते हैं। ये आप इसके कॉर्नर का व्यू देख रहे हैं। अगेन इस साइड से ये इसका गैलरी का व्यू है। और फर्दर सामने आप देख रहे हैं बर्नर, उसके ऊपर हुड को डिज़ाइन किया गया है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक और माइक्रोवेव ओवन है, उसी के साथ साथ हायर कंपनी का 2 डोर रेफ्रिजरेटर है। फर्दर यहाँ से मैं आपको लेके चलता हूँ इसके सर्विस किचन की तरफ। ये है इसके सर्विस किचन का सीलिंग डिज़ाइन। एंटर होकर बिल्कुल सामने यहाँ पे वॉश बेसिन अगेन मिल जाता है आपको। फर्दर राइट साइड पे यहाँ पे बर्नर है और उसके ऊपर आप देख रहे हैं किचन हुड। और उसी के साथ यहाँ पे लॉन्ड्री एरिया को भी डिज़ाइन किया गया है और उसी के साथ यहाँ पे अगेन वॉश बेसिन को लगाया गया है। यहाँ पे आप वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए विंडोज़ देख सकते हैं। तो व्यूअर्स, इसी के साथ इसके ग्राउंड फ्लोर के किचन का ओवरव्यू कंप्लीट होता है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इसके बेडरूम की तरफ। किचन से बाहर निकल कर यहाँ सामने आप देखेंगे मास्टर बेडरूम, जहाँ पे फ्लोरिंग कम्प्लीटली वुडन की रखी गई है। और ये है इसका सीलिंग डिज़ाइन। इसमें आप जैसे एंटर होंगे, एंटर होके लेफ़्ट साइड पे ये बेड वॉल है इस बेडरूम की।
और ये है इसका लग्जीरियस सा अटैच्ड वॉशरूम। इसका सीलिंग डिज़ाइन देख लें। और इस वॉशरूम में एंटर होते हैं तो आप देखेंगे बिल्कुल सामने काफ़ी ज़्यादा हाइटेडली मिरर यहाँ पे डिज़ाइन है और डबल वैनिटी है। उसी के साथ फर्दर राइट साइड पे आप देख रहे हैं वॉल फिटेड कमोड। और यहाँ से आगे आके यहाँ पे जकूज़ी को प्लेस किया गया है, जबकि जकूज़ी के आगे शावर एरिया को डिज़ाइन किया गया है। और सामने आप देख रहे हैं घर की वार्डरोब्स। ये वार्डरोब भी मैं आपको दिखा देता हूँ खोल के। और इधर से भी ये देख लें इसका, ये है इसका शावर रूम। और ये इसकी वॉल डिज़ाइनिंग देख लें जहाँ पे LED lights का भी यूज़ किया गया है। तो व्यूअर्स, इसी के साथ इस घर के ग्राउंड फ्लोर का ओवरव्यू कंप्लीट होता है। ग्राउंड फ्लोर पे एक बेडरूम को डिज़ाइन किया गया है, बेसमेंट में भी एक बेडरूम, उसी के साथ बेसमेंट में बड़ा हॉल है और वॉशरूम, और उसी के साथ स्विमिंग पूल को डिज़ाइन किया गया है। जबकि फर्स्ट फ्लोर पे 3 बेडरूम्स हैं। पहले मैं आपको इसके फर्स्ट फ्लोर का विजिट करवाता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे होंगे इसके फुट स्टेप्स पे ग्रेनाइट का यूज़ किया गया है। और ये है इसका ग्लास जिसको रेलिंग के पर्पज़ के लिए यहाँ पे लगाया गया है। और जब आप यहाँ से ऊपर आ रहे होते हैं, इधर का मैं आपको व्यू कम्प्लीटली दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये लेफ़्ट साइड पे इसके बेडरूम है। अब जैसे स्टेयरकेस से ऊपर आते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे अगेन फर्स्ट फ्लोर के लाउंज एरिया को डिज़ाइन किया हुआ है। ये इसकी पार्टीशन के लिए डोर का डिज़ाइन देख लें। और ये है इसका लाउंज एरिया जिसमें आप एंटर होते हैं तो ये आप देख रहे हैं काफ़ी बड़ी यहाँ पे मीडिया वॉल को डिज़ाइन किया गया है। और उसी के साथ वॉल पे इंपोर्टेड वॉलपेपर की फिक्सिंग आप देख रहे हैं। अच्छा, जिस यूनिक फीचर की मैं आपसे बात कर रहा था वो ये इस वक्त आप अपने सामने देख रहे हैं कि आप अपने लाउंज एरिया से फ्रंट टेरेस तक जाने के लिए यहाँ से ब्रिज से होकर गुजरते हैं। और ये है इसका फ्रंट टेरेस। प्लांटेशन की गई है कम्प्लीटली, सिंथेटिक ग्रास का यूज़ किया गया है। यहाँ पे आप प्लांटेशन देख सकते हैं, सिटिंग प्लेस है यहाँ पर। और उसी के साथ साथ फायर किट को भी यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है। और ये आप देख लें, यहाँ बेडरूम से भी एक्सेस ले सकते हैं, वो मैं अभी अंदर से जाके आपको दिखाता हूँ। अब मैं आपको लेके चलता हूँ फर्स्ट फ्लोर के फर्दर प्लान की तरफ। और इधर से भी देख लें व्यू।
तो ये था इसके लाउंज का विजिट। स्टेयरकेस से ऊपर आके अगर आप राइट होंगे तो यहाँ से जो इसके फर्स्ट फ्लोर का मास्टर बेडरूम है उसकी एक्सेस है। उससे पहले मैं यहाँ से आपको इसका व्यू दिखा देता हूँ। ये इसका शैंडलियर देख लें, बहुत ही खूबसूरत सा, और उसी के साथ साथ ये नीचे आप देख रहे हैं। फर्दर यहाँ पे एंटर होके राइट साइड पे इसके बेडरूम को डिज़ाइन किया गया है। फ्लोरिंग यहाँ पे कम्प्लीटली वुडन की रखी गई है। बेडरूम में आप जैसे एंटर होंगे लेफ्ट साइड पे आप देख रहे हैं इस बेडरूम की बेड वॉल को, और ये है इसका सीलिंग का डिज़ाइन। जबकि यहाँ फर्दर राइट साइड पे विंडोज़ को डिज़ाइन किया गया जहाँ से आप बाहर का व्यू देख सकते हैं। और फर्दर यहाँ से आप अपने टेरेस की एक्सेस भी ले सकते हैं। जबकि यहाँ पे अटैच्ड वॉशरूम को डिज़ाइन किया गया। ये जो वॉल है इधर देख रहे हैं आपके मिरर का यूज़ करके इसको डिज़ाइन किया गया है। इस मीडिया वॉल की बैक साइड पे अटैच्ड वॉशरूम है। इस वॉशरूम में आप जैसे एंटर होंगे बिल्कुल सामने आप देख रहे हैं काफ़ी हाइटेडली यहाँ पे मिरर है, उसी के साथ वैनिटी को डिज़ाइन किया हुआ है अल्ट्रा लग्जरी मॉडर्न लाइन में। और यहाँ पे स्लैब को बनाने के लिए आप देख रहे हैं बेकलाइट का यूज़ किया गया है। वाइट्रा कंपनी का वॉल फिटेड कमोड है यहाँ पर। राइट साइड पे आप देखेंगे तो शावर एरिया, उसके लेफ्ट साइड पे जकूजी को प्लेस किया गया है। ये आप देख रहे हैं इसका सीलिंग का डिज़ाइन। और फर्दर यहाँ पे राइट साइड पे होकर काफ़ी ज़्यादा वार्डरोब्स को डिज़ाइन किया गया, जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको स्पेस मिल जाती है स्टोरेज के लिए। तो व्यूवर्स अब मैं आपको लेकर चलता हूँ इसके बाकी दो बेडरूम्स की तरफ। फर्स्ट फ्लोर के स्टेयरकेस से ऊपर आ गए, थोड़ा सा लेफ्ट होके यहाँ पे बेडरूम नंबर 2 है। ये आप देख रहे हैं बेडरूम नंबर 2, सामने बेड वॉल है इसकी। और उसी के साथ साथ यहाँ से आप देख रहे हैं कि बहुत ही ज़बरदस्त व्यू आप देख सकते हैं बाहर। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि कॉर्नर कैटेगरी का हाउस है और इसके कॉर्नर साइड पे कम्प्लीटली प्लांटेशन की गई है। बेड वॉल की राइट साइड पे ही अटैच्ड वॉशरूम को डिज़ाइन किया गया। ये आप देख रहे हैं वॉशरूम, जिसमें एंटर होकर लेफ्ट साइड पे वैनिटी है, उसके ऊपर LED mirror, उसके बिल्कुल सामने वॉल फिटेड कमोड। जबकि ये है इसका शॉवर रूम, जहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं रेन शॉवर, यहाँ पे एग्जॉस्ट फैन को भी लगाया गया और यहाँ पे भी एल्यूमिनियम की विंडोज़ को डिज़ाइन किया गया।
ये इसका सीलिंग का डिज़ाइन देख लें, जबकि इस वॉशरूम में एंटर होकर बिल्कुल सामने और राइट साइड पे वार्डरोब्स को डिज़ाइन किया गया कम्प्लीटली। और ये इसके डोर का डिज़ाइन भी देख लें आप। इस बेडरूम से बाहर आकर थोड़ा सा लेफ़्ट साइड पे यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर के किचन को डिज़ाइन किया गया और उसी के साथ ये है इसका स्टोर रूम। स्टोर रूम के लिए भी अच्छी स्पेस का यूज़ किया हुआ है यहाँ पर। ये आप देख रहे हैं इसका सीलिंग का डिज़ाइन। बेसमेंट में जो सीलिंग हाइट है वो 10 फीट रखी गई है। फर्स्ट फ्लोर जो है वहाँ पे 12 फीट रखी गई है, जबकि इसके ग्राउंड फ्लोर पे सीलिंग की जो हाइट है वो 11 फीट रखी गई है। और ये है इस घर का बेडरूम नंबर 4। यहाँ पे फ्लोरिंग कम्प्लीटली आप देख रहे हैं अगेन वुडन की गई है। इसका सीलिंग का डिज़ाइन, लेफ्ट साइड पे बेड वॉल आप इसकी देख रहे हैं जहाँ पे वॉलपेपर की फिक्सिंग की गई है और सामने आप देख सकते हैं वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए विंडोज़ को डिज़ाइन किया हुआ है। और बेड वॉल के साथ ही यहाँ पे अटैच वॉशरूम है, इसकी फ्लोरिंग भी देख लें। और ये है इसका सीलिंग का डिज़ाइन। वॉशरूम में आप जैसे एंटर होंगे यहाँ पे आगे आके आप देखेंगे ये है इसका शॉवर एरिया। फर्दर मैं अगर आपको यहाँ से लेके चलता हूँ तो आप देखेंगे इधर ये जो वॉल है ये मैं आपको दिखा रहा था, कम्प्लीटली मिरर का यूज़ किया गया है यहाँ पर और इसको डिज़ाइन किया गया है। उसी के साथ साथ यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा आपको स्पेस मिल जाती है, आप चाहें तो यहाँ पे स्टोरेज के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और फर्दर यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इस वक्त बिल्कुल यहाँ पे काफ़ी बड़ी वैनिटी को डिज़ाइन किया गया है। उससे पहले ये इसका वॉल फिटेड कमोड देख लें। पूरे घर में वाइट्रा कंपनी के एसेसरीज़ का यूज़ किया गया। ये वैनिटी के साथ ही यहाँ पे काफ़ी बड़ा LED mirror design किया हुआ है। और यहाँ से भी मैं अगेन आपको दिखा देता हूँ इसका शावर रूम, जबकि फर्दर इस वॉशरूम में एंटर होके लेफ़्ट साइड पे वार्डरोब्स को डिज़ाइन किया गया, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो व्यूवर्स, इसी के साथ इस घर के ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर का ओवरव्यू कंप्लीट होता है। अब मैं आपको लेके चलूँगा इसके बेसमेंट के प्लान की तरफ। बहुत ही ज़बरदस्त उसको डिज़ाइन किया हुआ है, जहाँ पे एक बेडरूम है, उसी के साथ काफ़ी बड़ा बेसमेंट में आपको हॉल मिल जाता है, स्विमिंग पूल है और सीटिंग प्लेस काफ़ी ज़्यादा देखने को आपको मिलेगी। उसी के साथ साथ वॉशरूम को भी डिज़ाइन किया गया है। ये अब हम जा रहे हैं बेसमेंट में।
और ये इस वक्त हम बेसमेंट में उतर चुके हैं। अब जैसे ही बेसमेंट में नीचे उतरते हैं, बिल्कुल सामने यहाँ पे पार्टीशन आपको देखने को मिलती है एल्यूमिनियम की और ग्लास की, जिसके अपोजिट साइड पे स्विमिंग पूल को डिज़ाइन किया गया है। उससे पहले मैं आपको इसका बहुत ही ज़बरदस्त फीचर दिखा देता हूँ कि स्टेयर केस के राइट और लेफ्ट साइड पे यहाँ पे फिश पॉन्ड को भी डिज़ाइन किया गया है। और उसी के साथ यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज है जहाँ जिसको आप अपने नीड के अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और ये है इसका स्विमिंग पूल, इसका सीलिंग का डिज़ाइन देख लें। और ये है इसका पूल। पूल की लेफ़्ट साइड पे बेसमेंट का बेडरूम है और फर्दर यहाँ पे इसकी ओपन स्पेस है और ये इसका हॉल है। उससे पहले मैं आपको इसके बेडरूम का विज़िट करवा देता हूँ। ये है इसका बेडरूम और ये आप देख रहे हैं इसका सीलिंग का डिज़ाइन। ये आप देख रहे हैं लेफ़्ट साइड पे बेड वॉल है। यहाँ पे आप मीडिया टेबल को प्लेस कर सकते हैं, जिसके बाहर आप बहुत ही ज़बरदस्त सा व्यू देख सकते हैं पूल एरिया का। और बेड वॉल की राइट साइड पे ही अटैच्ड वॉशरूम को डिज़ाइन किया गया है, जिसमें आप जैसे एंटर होंगे ये है इसका वॉकिंग क्लोजेट। इसका सीलिंग का डिज़ाइन इस वक्त आप देख रहे हैं और बिल्कुल सामने यहाँ पे मिरर को लगाया गया वॉल पर। और ये है इसका वॉशरूम। इसमें राइट साइड पे वॉल फिटेड कमोड है और लेफ्ट साइड पे आप देख रहे हैं वैनिटी, उसके ऊपर LED mirror है, एल्यूमिनियम की विंडो भी है वेंटिलेशन पर्पस के लिए। और फर्दर यहाँ पे आप एग्जॉस्ट फैन भी देख रहे हैं। और बिल्कुल सामने आप देख रहे हैं इसका काफ़ी बड़ा शावर रूम, रूफ पे आप देख सकते हैं रेन शावर का भी यूज़ किया गया है। तो इसी के साथ बेसमेंट के बेडरूम का ओवरव्यू कंप्लीट होता है। और ये है इसके बेसमेंट का एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से डिज़ाइन किया हुआ हॉल। बिल्कुल सामने आप देख रहे हैं मिरर का यूज़ किया गया, उसी के साथ फायर किट को भी डिज़ाइन किया गया है। और ये इसका हॉल एरिया आप देख रहे हैं इस वक्त। शैंडिलियर को यहाँ पे भी लगाया गया और उसी के साथ यहाँ पे शैंडिलियर को लगाया गया है। जबकि ये है इस हॉल की मीडिया वॉल। इधर से भी मैं आपको इसका व्यू दिखा देता हूँ कम्प्लीटली। जबकि यहाँ से आप अपने ओपन स्पेस की और पूल की एक्सेस भी ले सकते हैं।
इसके ऑपोजिट साइड पे आप देख रहे हैं यहाँ पे फ्लोरिंग जो है वो टाइल की की गई है, उसी के साथ साथ सिंथेटिक ग्रास का यूज़ किया गया है। सामने इसकी बहुत ही ज़बरदस्त वॉल डिज़ाइनिंग आप देख रहे हैं और यहाँ राइट साइड पे भी, और इसका यहाँ से बहुत ही आला मैं आपको व्यू दिखा देता हूँ। ऊपर आप देख रहे हैं ब्रिज गुजर रहा है जो कि फर्स्ट फ्लोर के हमें लाउंज एरिया से टेरेस की तरफ कनेक्ट कर रहा है और प्लांटेशन भी यहाँ पे भरपूर तरीके से की गई है। ग्रीनरी पूरे घर में बहुत ज़्यादा और जगह जगह पे आपको देखने को मिलेगी जो कि बहुत ही सूदिंग इफेक्ट प्रोवाइड करती है आंखों को। और उसी के साथ ये है इसका पूल, आप यहाँ से भी एक्सेस ले सकते हैं अपने पूल की। सामने से आना चाहें वो बेडरूम से तो है ही। और मैं अब आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे वॉशरूम, ये है इसका वॉशरूम जिसमें एंटर होकर राइट साइड पे वैनिटी है, उसके ऊपर मिरर, थोड़ा सा आगे वॉल फिटेड कमोड और सामने आप देख सकते हैं शावर को लगाया गया है। ये इसका सीलिंग डिज़ाइन, उसी के साथ आप देख रहे हैं इसका एग्जॉस्ट फैन। तो व्यूवर्स इसी के साथ इस घर का ओवरव्यू कंप्लीट होता है। फर्दर इस घर की भी बैक साइड पे बेसमेंट में दो सर्वेंट क्वार्टर्स को डिज़ाइन किया गया है। फैमिली अभी वहाँ पे रह रही है इसलिए मैं आपको अभी विजिट नहीं करवा सकता हूँ। इस घर की प्राइस की बात कर लेते हैं जो कि है 13 करोड़ रुपए। 13 करोड़ इस घर की डिमांड है और प्राइस इसकी नेगोशिएबल है। इसके अलावा फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। वीडियो देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि इन फ्यूचर भी आपको मज़ीद खूबसूरत घरों की वीडियोस मिलती रहें। और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि चैनल सब्सक्राइब किए बगैर ही चले जाते हैं। जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है उनकी मैं दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। और जो न्यू व्यूअर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इससे बहुत मोटिवेशन मिलती है ताकि इन फ्यूचर में मैं आप लोगों के लिए अच्छा कंटेंट लाता रहूँ। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। वस्सलाम।